एक छोटा सा गाउं था। गाउं में दर्जी की दुकान पर अब्दुल हमीद बैठा था। उसके मन में बार-बार कुछ कर गुजरने की इच्छा उठती थी। गाउं का ही एक सिपाही फौज में था और छुट्टियों में आया हुआ था। उसने अब्दुल को राय दी। फौज से अच्छी नौकरी कहीं नहीं है। तुम भी क्यों नहीं भरती हो जाते। उसके अब्बा यह सुन नाराज होकर बोले। अब्दुल हमीद की शादी कर दी। सोचा अब तो पल्टन में ना जाएगा। अब्दुल की बीवी रसूलन अच्छे स्वभाव की थी। उसने अब्दुल की बीचैनी देखी। वो बोली। सूर्मा बनना है तो कलुआ की तरह चले जाओ पल्टन में। मैं सच्छे मन से कहती हूँ। रसूलन ने दिल पर पत्थर रख कर अब्दुल को भरती दफ्तर भीज दिया। अब्बा से ननिहाल जाने का बहाना बना कर वो भरती हो गया। सन 1962 में उसकी ट्रेनिंग खत्म होते होते चीन का आक्रमन हो गया। अब्दुल भी मोर्चे पर गया। चीनी सैनिकों ने भारी संख्या में बढ़ना शुरू किया। भारती ये सेना तितर बितर हो रही थी। बहुत से जवान रास्ता भटक गए और कुछ मर भी गए। में पहुचे। कल्वा की मौत सुन अब्दुल सक्ते में आ गया। फिर एक दिन भारत का जंडा देख। घायल अब्दुल को वहां पहुच खबर मिली कि लड़ाई बंध हो गई है। और सेना को घर जाने की चुट्टी मिल गई। अब्दुल के घर पहुचने पर गाउं में खुशी मनाई गई। कल्वा की मा ने अब्दुल से कहा। मेरा लाल कहा है बेटा। माता जी, कल्वा ने बहुत बहादरी और साहस से दुश्मनों का सामना किया। पर मुझे अफसूस है, वो हमारे बीच ना रहा। माई 1964 में पंडित जवाहलाल नेहरू की मृत्यू से पाकिस्तान को भारत के टुकड़े करने का अफसर मिला। और उसने जम्मू कश्मीर, राजिस्थान और पंजाब में घुस पैठिये भीजे। 10 सितंबर 1965 को सुभा आट बजे, खेम करण के सपाट खीतों में पाकिस्तानी टैंक आगे बढ़ने लगे। वहां अब्दुल अपनी कंपनी को लेकर जाड़ा। एक जीप में सवार अब्दुल ने ऐसी कमान संभाली कि दुश्मन के टैंकों को अपने गोलों से उड़ा दिया। अब दुश्मन की टैंकों ने अब्दुल की चारों ओर घेरा डाल दिया। अब्दुल अपना रास्ता बदलते हुए दुश्मन को भुलावे में डालता रहा। उनकी तोपें और टैंकों ने उसकी ओर आग उगलना शुरू कर दिया। किन्तु अब्दुल का होसला पस्त ना हुआ। बढ़ते बढ़ते खीम करण में टैंक खेत होते रहे और वहां दुश्मन के टैंकों का अविस्तांसा बन गया। अकेला अब्दुल अपनी मशीन गन से दो टैंकों को आग लगा कर पीछे टैंक पर गोलियों की वोच्छार कर रहा था। उसकी समय उसकी जीप एक चलती टैं के होसले बढ़े और इस तरह भारती जमीन से शत्रु से न भाग गई। अब्दुल पुरी तरह घायल हो गया था। उसका सारा शरीर आख से जुलस गया। आखें खराब हो गई। वह वहीं शहीद हो गया। उसके घर पर रसूलन उनके दो लड़कों और एक लड़की को अब्दुल के शहीद होने की खबर मिली तो उनकी आखों से गंगा जमना बह निकली। बूरहे माबाप की तो बात ही क्या। उसने वीर सैनिकों का मस तक उंचा कर दिया। मरने के बाद सरकार ने अब्दुल हमीद को परमवीर चक्रे से सम्मानित किया। तो बच्चों इस से हमें यह शिक्षा मिलती है कि मात्र भूमे की रक्षा करना हमारा कर्तव है। सच्चा नागरिक वही है जो अपने देश के लिए अपने प्राणों की बाजी तक लगा देता है।